दोस्तों, एक एसी को ऑन एन एवरेज हम पाँच से दस साल तक यूज़ करते हैं, लेकिन उसको ख़रीदने का डिसीज़न हार्डली पाँच से दस मिनट के अंदर ले लेते हैं। कई बार हम सेल्समैन की मीठी बातों में आ जाते हैं या फिर हमारा पड़ोसी जो एसी लगा रहा है वही एसी उठा के हम भी लगा लेते हैं बिना ये सोचे समझे कि वो जो पर्टिकुलर एसी है वो हमारे किसी काम का है या नहीं। तो गाइस, आज के इस वीडियो में हम पॉइंट वाइज बात करेंगे और I am pretty sure कि आज की वीडियो में कुछ ऐसे यूनिक पॉइंट्स हैं जो आपको एक एवरेज पाँच मिनट वाला यूट्यूबर नहीं बता पाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं point number one, that is cooling capacity and cheating of cooling capacity. अब सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि भाई कूलिंग कैपेसिटी क्या होता है। दोस्तों, जो एसी के ऊपर बी डबल ई का स्टार रेटिंग स्टिकर लगा होता है, आप यहाँ पे साइड में देख सकते हैं, उसके ऊपर नीचे अगर आप देखेंगे तो लिखा होता है कूलिंग कैपेसिटी। अब ये लिखा होगा पाँच हज़ार वॉट, पाँच हज़ार एक सौ वॉट, इस तरह से लिखा होता है। तो ये कूलिंग कैपेसिटी क्या है? कई लोगों को लगता है कि जब हम एसी हमारे घर में लगा के ऑन करेंगे तब वो जो एसी है ये पाँच हज़ार वॉट की जो बिजली है ये हमारे इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड से खींचने लगेगा। तो गाइस, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये एसी का लोड नहीं है। ये जो होता है उसे अगर हम सीधे सरल भाषा में कहें तो ये एसी के कूलिंग की क्षमता है, क्योंकि हीट का जो यूनिट होता है वो भी वॉट्स में होता है, इलेक्ट्रिसिटी का जो यूनिट होता है ये भी वॉट्स में होता है। हालांकि दोनों में थोड़ा सा फ़र्क है, किसी और वीडियो के अंदर बात करेंगे। आज के वीडियो में आप सिर्फ इतना समझिए कि कूलिंग कैपेसिटी जितनी ज़्यादा होगी एसी की, उतना जल्दी आपका जो रूम है वो एसी ठंडा करेगा। अब जो वन टन एसी होता है उसकी रफली जो कूलिंग कैपेसिटी होती है वो होती है पैंतीस सौ वॉट. डेढ़ टन की कैपेसिटी होती है बावन सौ अस्सी watt, five two eight zero watt. और जो दो टन का एसी होता है उसकी कूलिंग कैपेसिटी होती है सात हज़ार वॉट. लेकिन गाइज, लास्ट ईयर क्या हुआ कि कई सारे ब्रांड ने ये जो कूलिंग कैपेसिटी है इसको किसी कॉस्ट कटिंग के चक्कर में या फिर किसी को भ्रमित करने के चक्कर में कम करना चालू कर दिया। तो कई ब्रांड्स ने जो डेढ़ टन का एसी है उसकी कूलिंग कैपेसिटी जो मिनिमम बावन सौ अस्सी होने चाहिए उसको धीरे धीरे पाँच हज़ार लाया। अब पाँच हज़ार तक तो हम समझ सकते हैं कि ठीक है भाई, इन ब्रांड्स को भी पैसे कमाने हैं, लेकिन फिर ये जो ब्रांड्स हैं वही डेढ़ टन के एसी को forty eight hundred watt, forty six hundred watt इस तरह से लिखने लगे। और फोर्टी सिक्स हंड्रेड वॉट को अगर आप टनेज में कन्वर्ट करेंगे तो ये सिर्फ वन पॉइंट थ्री टन का एसी आके बैठता है। और फिर क्या होता है कि मुझे कई बार मेरे फ्रेंड्स वगैरह कहते हैं, मेरे रीडर्स कहते हैं कि सर हमारा जो पर्टिकुलर रूम है उसके हिसाब से हमने आपका वीडियो गाइड देख के एसी ख़रीदा, लेकिन वो जो एसी है वो प्रॉपर कूलिंग नहीं दे रहा है। तो उसका जो रीज़न होता है वो होती है ये कूलिंग कैपेसिटी। तो गाइज़, यहाँ पे जब भी आप एसी परचेस करें, अगर वो डेढ़ टन का है तो वहाँ पे उसका जो स्टिकर है उसको चेक कीजिए कि उसके ऊपर मिनिमम जो कूलिंग कैपेसिटी है वो पाँच हज़ार वॉट कम से कम रहे। दो टन का अगर आप खरीद रहे हैं तो सात हज़ार वॉट जो है कम से कम कूलिंग कैपेसिटी आपको लेनी चाहिए। अगर ये सारे वैल्यूज़ में आपको कन्फ्यूजन हो रहा है और अगर आप मल्टीपल ब्रांड्स कंपेयर करना चाहते हैं तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में AC Cheat sheet नाम का एक Google Doc फाइल होता है। इस फाइल को जैसे ही आप ओपन करते हैं, मैं क्या करता हूँ कि हर एसी के टाइटल के अंदर इसका जो कूलिंग कैपेसिटी का जो वाटेज होता है, जो स्पेशल फीचर्स होते हैं, ये मैं लिख देता हूँ, तो आपको कंपेयर करने के अंदर आसान होता है।
फाइल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, एक बार जाके अवश्य चेक करें। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट है guys power saving and solar AC. Guys हम ये जानते हैं कि आजकल हम सब है ना हमारे बिजली के बिलों से बड़े परेशान होते हैं। बिजली के जो रेट हैं वो हर साल बढ़ते रहते हैं और उसके साथ में हमारा टेंशन भी बढ़ता रहता है। तो यहाँ पे आजकल हर कंपनी जो है वो अलग-अलग तरह के पावर सेविंग फीचर्स पुश कर रही है और हम जैसे यूज़र्स भी चाहते हैं कि हमारे एसी का जो कंजम्पशन है वो कम से कम रहे। गाइज़ यहाँ पे क्या होता है कि ये जो मार्केट के अंदर नए सोलर एसी निकले हैं, इसमें एक कंप्लीट पैकेज बना के आपको दिया जाता है। मतलब एक पर्टिकुलर एसी होता है और वो हमारा रेगुलर इन्वर्टर एसी होता है उसी तरह का होता है, हालांकि उसमें थोड़ा सा जो हार्डवेयर है वो एक्स्ट्रा होता है ताकि उसके अंदर सोलर पैनल लगाया जा सके। प्लस यहाँ पे आपको उस पैकेज के अंदर कुछ सोलर पैनल दिए जाते हैं, कुछ स्टैंड होता है, कुछ सेट होता है, कुछ वायरिंग होता है। तो गाइज़ मेरी ओर से जैसे कि आप देखते हैं मेरा जो दूसरा चैनल है Zen Innovations completely green energy को फोकस करता है और मैं हमेशा ग्रीन एनर्जी के आइडियाज़ को प्रमोट करता हूँ। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ये जो भी पैकेजेस आ रहे हैं ये अलग-अलग नए ब्रांड से आ रहे हैं, छोटे कंपनीज से आ रहे हैं, तो इनके सर्विस के बारे में हमारे पास में ज़्यादा जानकारी नहीं है। तो अगर आप सोलर एसी किसी इस तरह के पैकेज में ख़रीदना चाहते हैं तो सोच समझ के ख़रीदें, या फिर इसका बेटर ऑप्शन मैं ये कहूँगा कि आपका जो रेगुलर इन्वर्टर एसी है उसी को आप सोलर एसी के अंदर कन्वर्ट करें। अगर ये आपको जानना है तो यहाँ पे मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, जाके देखें और इसकी मदद से आपका कोई भी रेगुलर एसी फ्री में सोलर एनर्जी की मदद से चलाएं। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट लेते हैं guys, that is room size and tonnage. अब देखिए अगर आपका जो रूम है करीब 90 से लेकर 110 या 120 स्क्वायर फीट का है तो आपको 1 टन का एसी लेना चाहिए। 1 टन से छोटे एसी भी आते हैं जैसे 0.7, 0.8 आता है, लेकिन मेरे हिसाब से इसमें ना कोई कूलिंग बेहतर होती है ना ही इनके प्राइस में कोई भारी गिरावट होती है। तो मिनिमम आपको 1 टन का लेना है, इससे नीचे नहीं जाना है। अगर आपका जो रूम है 150 स्क्वायर फीट से लेकर करीब करीब 160-70 तक है, अगर अच्छी तरह से बहुत ही सील्ड रूम है तो 180 स्क्वायर फीट तक भी जो है आपका 1.5 टन का जो एसी है वो चल सकता है। जी हाँ, अगर आपको रूम सील करना है तो ये वाला वीडियो जाके देखिए, क्योंकि रूम सील करने के ऊपर आपका जो एसी का कूलिंग और इसका पावर कंजम्पशन ये दोनों निर्भर होते हैं। अगर आपका रूम थोड़ा बड़ा है, मान लीजिए कोई हॉल है 200-250 स्क्वायर फीट, तो आप 2 टन का एसी लगाइए। अगर इससे भी ऊपर है तो फिर आपको मल्टीपल एसी लगाने पड़ेंगे, 2-2 टन के या फिर डेढ़ डेढ़ टन के। इसी से एक जुड़ा हुआ पॉइंट है that is direct sunlight and heat load. Guys क्या होता है, हमारा जो रूम होता है उसमें कई बार कुछ ऐसा सामान होता है, भाई गेमिंग पीसी लगा हुआ है, कोई बड़ी माइनिंग रिग चल रही है, कोई सर्वर है, कहीं किसने फ्रिज लगा रखा है, तो ये जो सारे अप्लायंसेस होते हैं ये खुद हीट जनरेट करते हैं, जिसे कहते हैं हीट लोड। अब ये जो हीट लोड है ये हमारे एसी के ऊपर डायरेक्ट जाके इम्पैक्ट डालता है, क्योंकि हमारे एसी को जो उस रूम को कूलिंग करने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी वो ज़्यादा करनी पड़ेगी। एक ऐसा ही हीट लोड होता है जिससे हम सब परेशान होते हैं, that is known as direct sunlight.
गाइस, अगर आपके जो पर्टिकुलर रूम है उसके छत के ऊपर या उसके दीवारों के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट आ रही है तो वो भी हमारे एसी का जो काम है वो बढ़ाने वाला है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आपके रूम में हीट लोड ज़्यादा है या फिर डायरेक्ट सनलाइट ज़्यादा है तो एसी का आपको एक साइज़ ज़्यादा लेना है। कैसे? मान लीजिए आपका भाई डेढ़ सौ स्क्वायर फीट का रूम है तो हमारे चार्ट के हिसाब से तो आपको डेढ़ टन का एसी लगाना चाहिए, लेकिन हीट लोड अगर ज़्यादा है तो आप उसके अंदर 1.8 या फिर 2 टन का जो है वो एसी लगाएं। एक छोटी गोल्डन टिप मुझे याद आ रही है, अगर डायरेक्ट सनलाइट से आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, अगर बिजली के बिल को आप थोड़ा कम करना चाहते हैं तो हीट रिफ्लेक्टिव पेंट की कोटिंग मिलती है, वो कोटिंग जो है वो आप आपके टेरेस के ऊपर या फिर आपके दीवारों के ऊपर लगा सकते हैं, जिससे काफ़ी फ़ायदा मिलता है। मैंने भी लगवाई है और उसका जो सारांश है वो आपको इस वाले पर्टिकुलर वीडियो के अंदर जाके मिल जाएगा। Inverter versus non inverter AC, दोनों ये जो टाइप के एसी होते हैं इनमें जो मेन डिफरेंस होता है that is in the compressor. जो इन्वर्टर एसी होता है उसके अंदर वेरिएबल स्पीड कंप्रेसर होता है। ये जो कंप्रेसर है ये अपनी गति कम ज़्यादा कर सकता है। अगर कूलिंग की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है तो कंप्रेसर तेज़ चलाओ, जैसे ही रूम ठंडा होता है तब इसकी जो स्पीड है ये कम हो जाती है। तो इस तरह के जो मेथड है इससे करीब करीब आपको 25% तक बिजली के बिलों के अंदर राहत मिलती है। आजकल का इस जो इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी मैच्योर हो चुकी है, तो आई गेस अभी जो है Non Inverter AC की तरफ जाने में कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। पहला ऐसा होता था तीन चार साल पहले जब ये इन्वर्टर एसी नए नए आए थे तब इनका कॉस्ट में, Inverter Non Inverter के कॉस्ट में भी काफ़ी डिफरेंस होता था, इनके सर्विस में भी काफ़ी डिफरेंस होता था। लेकिन अभी जो 2024 का दौर है उसमें मैं कहूँगा कि नॉर्मली आप लोग इन्वर्टर एसी की ओर जाइए, क्योंकि प्राइस बिल्कुल सेम है। सिर्फ दो कैटेगरी के लोग हैं जो Non Inverter AC ले सकते हैं। एक तो ऐसे लोग हैं जिनके एसी का यूज़ बहुत ही सीजनल है, भाई तीन चार महीने चलाया फिर एसी को ढक के कहीं तो रख दिया, फिर उसको चालू ही नहीं किया, तो ऐसे लोगों को फिर इन्वर्टर एसी लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। दूसरा, यहाँ पे आपका जो रूम है अगर वो प्रॉपरली सील्ड नहीं है, अगर रूम के अंदर ढेर सारे गैप्स हैं, अगर उसके वेंटिलेशन अच्छे नहीं हैं, दरवाजे खिड़कियों के अंदर यहाँ पे अगर डस्ट वगैरह लीक हो रही है, गर्म हवा अंदर आ रही है, तो फिर आपको Non Inverter AC के ऊपर जाना चाहिए, क्योंकि इन्वर्टर एसी का फ़ायदा जो उसका जो कंप्रेसर जो स्लो डाउन होने का फ़ायदा मिलता है वो आपको मिल ही नहीं पाएगा, क्योंकि रूम परफेक्टली आपका जो सील्ड है वो नहीं है। अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो यहाँ पे मैंने एक कंपैरिजन वीडियो बनाया है जिसमें इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स के बारे में भी हमने डिस्कस किया है। नेक्स्ट पॉइंट हम ले लेते हैं गाइज, three star versus five star, मतलब एसी की स्टार रेटिंग आपको कौन सी चुननी चाहिए। गाइज देखिए, पहले मैं कहता था कि अगर आपका एसी का यूज़ बहुत ज़्यादा है, दिन भर अगर आप चलाते हैं कुछ मेरी तरह भाई, अगर आप आठ से दस घंटे बारह घंटे एसी चलाते हैं तो 5 Star ले लो, अगर कम चलाते हो सिर्फ रात को चलाते हो तो 3 Star ले लो, अगर दोनों में कंप्रोमाइज़ करना है तो 4 Star एसी ले लो। मेरे जो भी एसी हैं, जैसे मेरा एलजी का डुअल इन्वर्टर हो गया या फिर सैमसंग विंडफ्री हो गया जिसमें हम अभी बैठे हैं, तो ये दोनों भी 4 Star है। 4 Star में क्या फ़ायदा होता है, कंप्रोमाइज़ बहुत अच्छा मिलता है, फीचर्स पूरे मिलते हैं और प्राइसिंग अच्छा पड़ता है। अब ये जो बातें हैं ये आज भी काफ़ी वैलिड है, लेकिन 2023-24 के बाद में कुछ ऐसे चेंजेस कंपनी ने किए हैं, क्योंकि जो 3 Star प्रोडक्ट है उसको एक बहुत ही बजट कॉन्शियस बायर की तरफ टारगेट किया जा रहा है और 3 Star एसी के अंदर आजकल बहुत ज़्यादा कॉस्ट कटिंग होने लगी। देखिए इनमें क्या होता है कि इनकी जो कूलिंग कैपेसिटी है वो कई बार कम हो जाती है, मतलब डेढ़ टन का एसी 5000 वाट से नीचे दिया जाता है, जैसे 4700, 4800 वाट का दिया जाता है, या फिर इसके अंदर जो कई सारे फीचर्स होते हैं जैसे 4 वे स्विंग, वाईफाई, ये सब निकाल दिया जाता है। तो 2023 एंड 24 के बाद में गाइज अभी जो आप स्टार रेटिंग चुनेंगे वो not only according to your use चुनेंगे, भाई यूज़ कम है ज़्यादा है ये तो ठीक है, लेकिन अगर कोई पर्टिकुलर आपको फीचर चाहिए तो वो भी आपको चेक करना पड़ेगा कि वो आपके 3 Star और 4 Star मॉडल के अंदर अवेलेबल है या नहीं, या फिर डायरेक्टली आपको उस फीचर के लिए 5 Star वाला जो एसी है ये लेना पड़ेगा। अब गाइज आजकल क्या हो रहा है कि कई बार जो एसी के ओल्ड स्टॉक पड़े रहते हैं डीलर के पास में, या फिर जब आप Amazon पे जाते हैं, Flipkart पे जाते हैं, तब आपको बहुत अच्छे डिस्काउंट दिखाए जाते हैं और जो स्टार रेटिंग का जो स्टिकर होता है वो दिख तो रहा है आपको 5 Star, लेकिन उस स्टिकर की जो वैलिडिटी होती है वो कई बार जो मॉडल है वो 2021 का होता है, 22 का होता है, 23 का होता है, इस तरह से। तो गाइज़ मैं ये कहूँगा कि इस तरह का जो ओल्ड स्टॉक है इसको कम्प्लीटली अवॉइड कीजिए। जब भी एसी आप खरीदें बिल्कुल इस साल जो लेटेस्ट एडिशन है उसी को जाके परचेस करें। अगर आपको अभी भी डाउट्स हो रहे हैं कि भाई एसी चूज़ कौन सा करें, तो आप इस फॉर्मेट में मुझे कमेंट करके सवाल पूछ सकते हैं। आपके सवालों का जवाब देने की मैं 100% कोशिश करूंगा। आपको लिखना है हैशटैग आस्क Zen और बाद में कुछ इस फॉर्मेट के अंदर आपकी जो क्वेरी है इसको टाइप करके एक बढ़िया सा कमेंट कर देना है। आइए चलते हैं आगे, that is next point which is related to condenser. दोस्तों क्या होता है आजकल हमारा जो फीचर होता है ना एसी के इंडोर यूनिट के ऊपर होता है, क्योंकि हमारे सामने वो इंडोर ही दिखता है, तो हम देखते हैं हम मतलब इंडोर है ना ऐसे सुंदर होना चाहिए, उसमें फीचर होना चाहिए, उसमें ये सब होना चाहिए, दैट इज़ करेक्ट. लेकिन एसी का जो दिल है दैट इज़ द कंप्रेसर, ये लोकेटेड होता है आपके एसी के आउटडोर के ऊपर। तो आपको एसी का जो आउटडोर है ये भी अच्छे से अच्छा लेना चाहिए। अब जो आउटडोर का जो कंडेंसर होता है उसमें दो टाइप आते हैं मेनली, एक आता है कम जो है प्योर कॉपर का और दूसरा आता है एल्यूमिनियम का। अब गाइज हम ये जानते हैं कि कॉपर की जो कंडक्टिविटी है, फिर चाहे वो इलेक्ट्रिकल हो या फिर वो हीट की कंडक्टिविटी हो, एल्यूमिनियम के मुकाबले कॉपर की कंडक्टिविटी बहुत अच्छी होती है, जिसकी वजह से हमें कूलिंग ज़्यादा बेहतर मिलेगी। अब आजकल थैंकफुली मैक्सिमम जो ब्रांड्स हैं उन्होंने कॉपर कंडेंसर ऑफर करना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन क्या होता है फीचर्स की भीड़ में कई बार हम जो बेसिक्स हैं ये भूल जाते हैं। तो एक बार आपके एसी का आउटडोर चेक कर लीजिए कि उसके अंदर जो कंडेंसर लगा हुआ है, जो कॉइल लगी हुई है, जो हॉट साइड की कॉइल होती है वो प्योर कॉपर की होनी चाहिए।
अब ये जो कंडेंसर होता है इसके ऊपर अलग अलग कोटिंग आने लगी है, जैसे ब्लू कोटिंग होती है, गोल्डन कोटिंग होती है, एलजी ने ओशन ब्लैक कोटिंग लाई है। तो ये जो कोटिंग है ये आपके एसी के कंडेंसर की लाइफ को इंक्रीज़ करने में हेल्प करती है। खास करके अगर आपका जो घर है वो किसी पोल्यूटेड एरिया में है, इंडस्ट्रियल एरिया में है, नदी नाले के पास में है, तो कोटिंग के ऊपर जो ध्यान है वो अवश्य दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि ये अलग अलग भाई ये कलरफुल कोटिंग जो कोटिंग होती है, ब्लू वाली, गोल्डन वाली, ब्लैक वाली, इसमें क्या फ़र्क होता है और डेडिकेटेड वीडियो अगर मुझसे आप सुनना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। फिलहाल हम चलते हैं अगले पॉइंट के ऊपर। एसी के साथ में क्या हमें एक स्टेबलाइज़र लगाना चाहिए, क्योंकि आजकल के जो नए एसी हैं वो तो स्टेबलाइज़र फ्री ऑपरेशन के साथ में आते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे एक ही बात कहता हूँ कि आपका जो स्टेबलाइज़र है पाँच छः हज़ार रुपये का है जो भी है, वो आपके एसी के कंप्रेसर से तो सस्ता ही है। और वोल्टेज फ्लक्चुएशन ऐसी चीज़ है जिसको आप कभी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि वोल्टेज फ्लक्चुएशन कितना आएगा, वोल्टेज कितना कम होगा, कितना ज़्यादा आएगा, ये दावे से आप कहीं कभी नहीं कह सकते। तो आपका जो ये बढ़िया ब्रांड न्यू एसी है, इसकी लाइफ बढ़ाने के लिए एक अच्छा स्टेबलाइज़र जो है वो जाके ज़रूर लगाएं। मैं भी पर्सनली मेरे एसीज़ के साथ में अलग अलग तरह के स्टेबलाइज़र्स यूज़ करता हूँ और उनके ऊपर यहाँ पे जो रिव्यू वीडियो है वो भी अवेलेबल है, जाके आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि स्टेबलाइज़र किस तरह से चुनें। देखिए गाइज़, आपके स्टेबलाइज़र की जो रेंज है वो आपके एसी का जो सपोर्टेड रेंज है, एसी के जो मैनुअल है या उसका बॉक्स है उस पर वोल्टेज रेंज लिखी रहती है, या फिर स्टेबलाइज़र फ्री ऑपरेशन की एक रेंज लिखी रहती है कि ये जो एसी है डेढ़ सौ वोल्ट से लेकर फॉर एग्जांपल 270 वोल्ट तक वोल्टेज फ्लक्चुएशन झेल सकता है। तो जो भी स्टेबलाइज़र आप लेंगे वो उस रेंज से बड़ा लीजिए, मतलब आपके एसी का जो कंप्लीट रेंज है उसके बाहर एक प्रोटेक्टिव बबल जो है वो आप बनाइए। तो डेढ़ सौ से 270 का एसी है अगर आपके पास में, तो स्टेबलाइज़र की रेंज आपको लेनी है 130 से लेकर 290, या फिर इससे भी वाइड आप रेंज में जो है वो जा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है guys, convertible versus auto convertible. अब जैसे हमने इन्वर्टर कंप्रेसर की बात की, ये जो कंप्रेसर होता है वेरिएबल स्पीड होता है, जितनी ज़रूरत होती है इतनी गति दी जाती है और उसकी वजह से जो पावर इसका कंजम्पशन है वो भी कम यहाँ पे हमको देखने को मिलता है। और ये जो वेरिएबल स्पीड कंप्रेसर होता है गाइज, ये अपने आप जो है इसकी गति जो है कम या फिर ज़्यादा करता है रूम के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। मतलब टेक्निकली हर जो यहाँ पे इन्वर्टर एसी होता है वो ऑटो कन्वर्टेबल होता है। लेकिन आजकल क्या हो रहा है कि कई ब्रांड्स अपने एसी के ऊपर ऑटो कन्वर्टेबल लिख के कोई ऐसा मार्केटिंग गिमिक जो है बनाने का ट्राई कर रहे हैं। तो आप लोगों को ऑटो कन्वर्टेबल सोच के भाई ये कोई बहुत विशेष फीचर है और इसके लिए हमें ये पर्टिकुलर मॉडल लेना चाहिए, हमें इसके लिए जो ये इसका प्रीमियम कॉस्ट है ये देना चाहिए, ऐसे झांसे में आप ना रहें। ऑटो कन्वर्टेबल सिर्फ एक मार्केटिंग गिमिक है, इसका कोई मतलब नहीं है। हर इन्वर्टर एसी ऑटो कन्वर्टेबल ही होता है। अगर आप कन्वर्टेबल एसी लेना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से आप लोग जो है वो ट्रू कन्वर्टेबल एसी लीजिए। ट्रू कन्वर्टेबल एसी में क्या होता है कि गाइस उसको आप मैन्युअली 40%, 60%, 80% इस तरह से कर सकते हैं। अगर इस रिमोट के ऊपर आप फोकस करें तो आप देखिए ये मेरा सैमसंग विनफ्री है और इसको जो है मैंने 40% के ऊपर सेट किया है। तो इस तरह के मैनुअल कन्वर्टेबल या फिर ट्रू कन्वर्टेबल एसी का फ़ायदा ये होता है कि अगर आप आपका एसी सोलर एनर्जी के ऊपर चलाना चाहते हैं, जैसे मैं चला रहा हूँ, वाकई चला रहा हूँ, चल रहा है, मस्त ठंडी हवा आती है इसमें से। तो अगर आप सोलर एनर्जी से आपका एसी चलाना चाहते हैं या किसी पावर कट के दौरान किसी छोटे इन्वर्टर से चलाना चाहते हैं तो मैन्युअली आप उसका जो कन्वर्टिबल मोड है उसको लगा के उसका कंजम्पशन कम कर सकते हैं, ताकि छोटे इन्वर्टर या फिर हमारे सोलर पीसीयू के ऊपर वो एसी बड़े आसानी से चले। तो जब भी एसी खरीदे ट्रू कन्वर्टेबल खरीदें, इसका ध्यान रखिए। इसी का एक एक्सटेंशन यहाँ पे ब्रांड्स ने दिया है, that is known as overclockable compressor या फिर एक्सपांडेबल कूलिंग। आई बिलीव सबसे पहले 2021 में या फिर 2020 के आसपास एलजी ने ये ओवरक्लॉकेबल कंप्रेसर सबसे पहले लाए थे। इसको ये लोग हिमालय कूलिंग बोलते थे, जिसमें जो कंप्रेसर की गति है 100% से ऊपर, मतलब 110% तक जाती थी। उसके बाद में फिर सैमसंग भी लेके आया, जिसमें 120% का जो मोड है वो दिया गया। तो ये एक्सपांडेबल कूलिंग क्या करता है गाइस, कुछ लिमिटेड समय के लिए एसी को, एसी का जो कंप्रेसर है उसको ओवरक्लॉक कर देता है, उसको नॉर्मल जो उसकी स्पीड है उससे ऊपर लेके जाता है। इसका फ़ायदा आपको मिलता है जब आपका रूम तप जाता है, भाई डायरेक्ट सनलाइट है, आप बाहर से कहीं शॉपिंग करके आए हैं, पसीने में तरबतर बिल्कुल, और आपको तुरंत कूलिंग चाहिए, तब आप ये आपके जो एसी का कंप्रेसर है उसको जब आप ओवरक्लॉक करेंगे 110%, 120% तक, तब कूलिंग आपको तेज़ी से मिलेगी। इसके अलावा घर में भाई पार्टी चल रही है, हद से ज़्यादा लोग आ गए हैं, तब भी ये जो एक्सपांडेबल जो कूलिंग की जो, जो फीचर है वो आपको काफ़ी काम आने वाला है। तो जब भी एसी खरीदें, देखिए आपके एसी के अंदर प्रेफरेबली कोई इस तरह का एक्सपांडेबल कूलिंग का जो फीचर होना चाहिए। वैसे इस तरह के जो रिकमेंडेड एसीज़ हैं इनके कुछ बढ़िया अफिलिएट बाइंग लिंक्स मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में होते हैं। जब भी आप इस तरह के एसी खरीदें उन लिंक्स का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए ताकि चैनल को थोड़ा बहुत सपोर्ट हो सके और आपका जो परचेस प्राइस है वो तो वैसे भी सेम ही रहता है। आइए बात करते हैं next point, that is special features. Guys आजकल क्या हुआ है कि नॉर्मल भाई जो एसी है कूलिंग करता है, पावर सेविंग देता है, ये सब तो है ना एवरेज हो गया है। इसके ऊपर ब्रांड्स अपने आप को डिस्टिंग्विश करने के लिए कुछ ऐसे फीचर्स देते हैं, जैसे एयर प्यूरिफिकेशन आने लगा है, हॉट एंड कोल्ड एसी आने लगा है जिसमें हीटिंग होता है, वाईफाई आने लगा है। देखो मैं आपको बताता हूँ, मेरा जो सैमसंग विनफ्री है उसको मैंने यहाँ पे वाईफाई में लगा रखा है, तो यहाँ पे मैं यहाँ पे बैठे बैठे जो है इस तरह से ये कंट्रोल कर सकता हूँ। और मैं कहीं भी रहूँ, मैं अगर कहीं बाहर भी रहूँ, मुझे अगर मेरा जो रूम है प्री कूल करके रखना है, चिल करके रखना है, तो मैं वहीं से कर दूंगा इंटरनेट के सहायता से, और जब मैं घर पे आऊँगा तो रूम मस्त चिल्ड मिलता है। तो ये सारे जो फीचर्स हैं इसके हिसाब से आप देखिए आपका जो प्रेफरेंस है, हो सके तो अच्छे अच्छे जो फीचर्स आपको चाहिए उसके हिसाब से एसी को आप जो है शॉर्ट लिस्ट करिए। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट ले लेते हैं guys, that is online versus offline. मैं कहूँगा कि एसी जब भी आप खरीद रहे हो भाई, बड़ी महंगी चीज़ ले रहे हो, एक बार दोनों ऑप्शन जाके चेक करो। अगर आपको आपके फेवरेट ब्रांड और फेवरेट मॉडल का ऑप्शन अगर किसी शॉप में मिल रहा है तो आप ऑफलाइन उसको जाके ले सकते हो। अगर वो नहीं मिल रहा है तो आप जो है एक बार ऑनलाइन कई सारे पोर्टल्स निकले हैं, Amazon भी है, Flipkart है, क्रोमा है, और भी कई सारे पोर्टल्स निकले हैं, वहाँ पे जाके चेक करो। कई बार क्या होता है कि इनके ऊपर आपको कूपन्स वगैरह मिल जाते हैं, जिससे ऑफलाइन के मुकाबले आपका जो प्रोडक्ट है उसका दाम काफ़ी कम हो जाता है। तो दोनों जगह पर रिसर्च करो और फिर सोच समझ के एक बढ़िया एसी अच्छे ऑफर के साथ में खरीदो। अब बात कर लेते हैं next point, that is service centre. Guys क्या होता है, एसी तो हमें खरीदना एक बार है, लेकिन बार बार हमें जो पाला पड़ता है वो पड़ता है सर्विस सेंटर से, क्योंकि एसी को क्लीन करना होता है, कई बार प्रॉब्लम आती है तो रिपेयर करना होता है। और एक बात का ध्यान रखिए कि एसी जब भी आप इंस्टॉल कराएं, कंपनी का जो ब्रांडेड सर्विस सेंटर होता है, मान लीजिए भाई सैमसंग का एसी है तो सैमसंग के लोगों से ही जाके इंस्टॉल करें ताकि जो उसकी वारंटी है वो प्रॉपरली एक्टिवेट हो सके, वारंटी आपको मेंटेन हो सके। कई लोग नॉर्मल मैकेनिक से एसी इंस्टॉल करा लेते हैं जिसकी वजह से उनको वारंटी वगैरह नहीं मिलती है। तो मेरा रिकमेंडेशन ये है, एसी खरीदने से पहले एक बार आप सर्विस नेटवर्क देख लीजिए, आपके गांव में जो एसी है उसका सर्विस सेंटर होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट इज़ वारंटी. अब आजकल जो ब्रांड्स हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा मार्केटिंग करने लगे हैं, भाई पाँच साल वारंटी, दस साल वारंटी, लेकिन ध्यान से आप पढ़िए वो जो वारंटी लिखी होती है वो सिर्फ कंप्रेसर के ऊपर होती है। और मेरे एक्सपीरियंस में कंप्रेसर एक ऐसी चीज़ है, उसके आसपास इतने प्रोटेक्शन लगे होते हैं कि कंप्रेसर खुद से ऐसा जल्दी ख़राब होता नहीं है। तो आपको ध्यान क्या देना है कि जो वारंटी है वो पीसीबी के ऊपर है या नहीं, क्योंकि हमारा जो इन्वर्टर एसी होता है उसका जो दिमाग होता है that is known as PCB. Outdoor unit के अंदर एक बड़ा सा मदरबोर्ड होता है या सर्किट बोर्ड होता है जिसके ऊपर ये जो कंप्रेसर वगैरह के जो कनेक्शन है ये लगे होते हैं, सेंसर्स जुड़े होते हैं और ये मदरबोर्ड या जो पीसीबी है इसी के ऊपर एक तरह से आपका जो एसी है ये चलता है। तो जो पीसीबी की जो वारंटी है वो कम से कम देखिए पाँच साल तो होनी चाहिए। कई ब्रांड्स कंप्रीहेंसिव वारंटी भी देते हैं, जैसे मैंने पिछले साल सैमसंग विनफ्री ख़रीदा था तो उस पर पाँच साल की कंप्रीहेंसिव वारंटी मिली थी। कंप्रीहेंसिव वारंटी सबसे बेस्ट वारंटी होती है क्योंकि यहाँ पे पीसीबी के अलावा आपके जो भी दूसरे कंपोनेंट हैं, भाई इंडोर के अंदर मोटर है, फ़ैन है, सेंसर है, ठीक है, ये सब भी कवर करता है। तो अगर मिले तो आप कंप्रीहेंसिव वारंटी का जो ऑप्शन है उसको चुनें, उस ब्रांड के साथ में जाएं, या फिर कम से कम पीसीबी वारंटी देख लें, कम से कम पाँच साल की जो पीसीबी वारंटी है वो आपके एसी के ऊपर होनी चाहिए। गाइस अब ये वाला जो गाइड है ये देख के आप लोग एक मस्त सा एसी तो ख़रीद ही लोगे, लेकिन क्या आपको पता है कि आपकी एसी की 50% जो लाइफ है वो उसके इंस्टॉलेशन में है? जी हाँ। तो गाइस मेरा मानना ये है कि एसी जो अच्छी तरह से ख़रीदना वो आधा काम हुआ, आधा काम बचा है उसको अच्छी तरह से इंस्टॉल करना। तो इंस्टॉलेशन के लिए मैंने एक बहुत ही डिटेल्ड गाइड बनाया है। यहाँ पे एक कार्ड आएगा, डायरेक्टली इसको फिंगर से आप क्लिक कर लीजिए और जाके देखिए ताकि आपका जो एसी है वो परफेक्टली इंस्टॉल किया जा सके। आज के वीडियो में इतना ही guys, take care and have a nice day.